Hello everyone, welcome to my YouTube channel English literature zone. आज के वीडियो में हम लोग if you call me by Sarojini Naidu, जो कि sarojini naidu की काफ़ी फेमस पोएम है if you call me, उसका क्रिटिकल अपीयरेंस पढ़ेंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो जो है काफ़ी इजी लैंग्वेज में होगा और वीडियो के थ्रू अगर आपका हेल्प होता है, वीडियो आपके सिलेबस का है, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। तो वीडियो शुरू करते हैं। If you call me is one of the best short poem, एक छोटी कविता है, बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है, of Indian English literature. Indian English literature का काफ़ी मतलब छोटी पोएम है लेकिन बेस्ट पोएम है, विच इज़ रिटर्न बाय, जिसको कि लिखा गया है sarojini naidu, जिसको कि sarojini naidu के द्वारा लिखा गया है, who was known as one of the greatest poetess, जो कि वन ऑफ द ग्रेटेस्ट महान पोएटेस के रूप में जानी जाती थी, कवित्री के रूप में, शॉर्ट स्टोरी राइटर के रूप में जानी जाती थी, फ्रीडम फाइटर के रूप में जानी जाती थी और ए सोशल एक्टिविस्ट, एक सोशल, सोशल एक्टिविस्ट यानी सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में भी जानी जाती थी। And earned in earned respectable place in English language and literature, और दोनों में मतलब इनको रिस्पेक्टेबल प्लेस मिला है, रिस्पेक्टेबल आदरणीय जगह मिला हुआ है इंग्लिश लैंग्वेज में भी और लिटरेचर में भी। Her poems are appreciated not only in India, उनके पोएम को सिर्फ इंडिया में ही अप्रिशिएट नहीं किया गया, but also in abroad, abroad में भी किया गया। Major theme of her poems are, उनके जो पोएम्स होते थे, कविताएं होती थी उनकी, तो उनके पोएम का जो मेजर थीम होता था वो होता था love, nature, pain and suffering. फिर आगे है her some world famous poetry are, उनकी जो कुछ वर्ल्ड फेमस पोएट्री कविताएं हैं, the village song, summerwood, the soul's prayer, the queen's rival, इसमें सोल प्रेयर का ऑलरेडी वीडियो अपलोड है, in the bazaars of Hyderabad and many more, और भी ढेर सारे हैं। Sarojini Naidu was popularly known as the nightingale of India, nightingale of India के रूप में भी जानी जाती थी, काफी इंपॉर्टेंट लाइन है, ध्यान रखिएगा। नाइटेंगल ऑफ इंडिया के रूप में sarojini naidu जानी जाती थी और भारत कोकिला के रूप में भी जानी जाती थी, ठीक है। फिर अब पोएटेस के बारे में पढ़ ली, अब पोएम पे आते हैं। इन द पोएम, पोएम में if you call me, जो कि हम लोग की प्रेजेंट पोएम है, she describes the intense feeling, अपने इंटेंस गहरे फीलिंग को दिखाती है ऑफ लव, मतलब अपने प्यार के गहरे लव के गहरे फीलिंग को दिखाती है, and full hearted devotion to her lover, और पूरे मतलब दिल से अब डिवोशन मतलब समर्पण दिखाती है टू हर, अपने लवर के प्रति, अपने प्रेमी के प्रति। फिर आगे है total number of the lines in the poem, poem में जो टोटल नंबर ऑफ लाइन्स है इट्स सिक्सटीन, मतलब सिक्सटीन लाइन्स की पोएम है, which is divided into two stanza, जो कि दो स्टांजा में डिवाइडेड है, and each stanza had eight line, और सारे स्टांजा में एट लाइन है। It is is a passionate love poem, passionate love poem है इन विच, जिसमें कि द बिलव्ड, जो मतलब बिलव्ड है, प्रेमिका है, is impatiently wait for the call of the lover, मतलब अपने प्रेमी के वेट, कॉल का वेट कर रही है कि उसका प्रेमी कब उसको बुलाएगा, इम्पेशेंटली यानी बेसब्री से वेट कर रही है अपने प्रेमी का कॉल करके उसको कब बुलाएगा, प्रेमिका वेट कर रही है। फिर आगे है in the first four lines, अब पोएम के जो पहला फोर पहला फोर लाइन है और फर्स्ट स्टांजा, फर्स्ट स्टांजा का जो पहला फोर लाइन है, the poetess says that, poetess कहती है कि The poetess is eager to go to her lover and is waiting for a call from her. मतलब पोएट जो है ईगर यानी काफी उत्सुक है टू गो हर लवर मतलब अपने प्रेमी के पास जाने के लिए, and is waiting for a call from him, और बस वेट कर रही है कि एक कॉल आ जाए उसकी तरफ से, एक बुलावा, बुलाहट आ जाए, एक बार वो बुला ले तो पोएट मतलब बहुत ज्यादा उत्सुक है जाने के लिए अपने प्रेमी के पास। As soon as he calls, और जितनी जल्दी ही वह बुलाएगा, जितन कॉल्स हर, जैसे ही उसको बुलाएगा, she would go to him more swiftly, तो उसको जाना होगा मोर स्विफ्टली यानी ज्यादा तेज, ज्यादा तेजी से, देन ए फ्राइटेंड डियर, मतलब एक डरे हुए डियर से, डरा हुआ जो हिरन होता है उससे भी चा-, ज्यादा तेज वो जाएगी। Of the forest running away from the hunter, मतलब हंटर यानी शिकारी, शिकारी को देखने के बाद या शिकारी से डरने के बाद ही, डियर जो है, हिरन जो है, जितना तेज दौड़ता है उससे भी ज्यादा तेज से पोएट मतलब अपने प्रेमी के बुलाने के पर उसके पास जाएगी। और ए डव, और फिर यहाँ पे दूसरा एक और एग्जाम्पल है कि एक डव जो है, मतलब डव, डव यानी कबूतर होता है, सफेद कबूतर, flies fast at the cooing of her companion, और एक जब जो डव है मतलब जब जितना ज्यादा फ्लाई तेजी से जाता है जब उसका उसको साथी बुलाता है, तो इन दोनों चीज से पोएट, इन दोनों लाइन से पोएट कंपेयर की है खुद को कि मतलब पोएट इससे भी ज्यादा तेज अपने प्रेमी के बुलाने पर जाएँगी। This lines are highly romantic, ये दोनों जो लाइंस हैं, ये फोर लाइंस में जो पोएट बोल बताई हुई है काफी रोमांटिक है एंड सेंसुअस, और काफी सेंसुअस यानी कामुक होता है वो भी है। Suggest a meeting of the lover and the beloved, और सजेस्ट करता है, दिखाता है, संकेत देता है एक लवर, प्रेमी और प्रेमिका के मीटिंग को, मतलब मिलन को। This lines are the suggestion of the physical nearness with each other, और ये लाइन क्या हम लोग को दिखाता है, फिजिकल नियर, नियरनेस भी दिखाता है कि मतलब शारीरिक रूप से भी वो लोग कितने क्लोज होंगे, तो ये चीज को दिखाता है। फिर आगे है Sarojini Naidu has exploited this gesture and sounds to sexual aspect of the attraction. अब sarojini naidu क्या करती है, इस गेस्चर यानी संकेत और जो भी साउंड का यूज करती है पोएम में, sexual aspect of the attraction between the lover and beloved, और दिखाती है सेक्सुअल एस्पेक्ट को और अट्रैक्शन को दिखाती है, आकर्षण को, बिटवीन किसके बीच के, लवर और बिलव्ड का, मतलब जो भी साउंड का यूज करती है, जो भी गेस्चर संकेत का यूज करती है, जैसे यहाँ पे वो हिरन वाला यूज की हुई है। लेटर, और बाद में T S Eliot also adopted the same technique, T S Eliot भी सेम टेक्निक का यूज करते हैं अपने पोएम में, and frequently use the same gesture and sound symbol to suggest sexual undertone, और वो भी अपने पोएम में सेक्सुअल अंडरटोन को दिखाने के लिए सेम चीज का यूज करते हैं, सेम टेक्निक, सेम तरीका, सेम जेस्चर यानी सेम चिन्हों का, प्रतीकों का यूज किया जाता है टी एस इलियट के द्वारा भी। फिर आगे है in the second four lines, अब पहला फोर लाइन पढ़ लिए पहले स्टांजा का, जो second four line of the फर्स्ट स्टांजा, पहले स्टांजा का जो सेकंड फोर लाइन है, शी सेज, मतलब यहाँ पे पोइटेस कहती है that she would come to swifter, फिर मतलब पोइटेस बोल रही है कि वह और तेज जाएगी। देन डज ए स्नेक, जितना कि अब यहाँ पे कंपेयर कर रही है खुद को स्नेक से, does a snake at the call of the snake charmer. Snake charmer क्या होता है? सपेरा, मतलब सांप जो है सपेरा के बुलाने पर, सपेरा के बीन बजाने पर जितनी तेजी से जाता है उससे भी ज्यादा तेज पोइट जाएगी जब उसका प्रेमी उसको बुलाएगा। इट सजेस्ट, या हमें दिखाता है, संकेत देता है, the direct attachment of charmer musical sound and the heart of snake, मतलब सजेस्ट दिखा, संकेत दिखाता है कि कैसे जो सपेरा का जो बीन होता है म्यूजिकल साउंड के बीच में और हार्ट ऑफ स्नेक के बीच में क्या दिखाता है, अटैचमेंट को दिखाता है। द पोएटेस सेज, पोएटेस कहती है that like the creeping of snake, snake जैसे क्रीप करते हुए जाता है, मतलब जमीन पे जैसे रेंगते हुए जाता है, on the sound of charmer's enthralling music the flute her beloved call her, मतलब जैसे ही उसके कान में म्यूजिक मतलब आता है फ्लूट का, बीन का, उसके वैसे ही पोएट भी मतलब दिलचस्प जो म्यूजिक है अच्छा सा चार्मर सपेरा का जैसे ही म्यूजिक आता है सांप के कान में, जैसे वो जाता है क्रीप करते हुए, पोएट भी उसके हर बिलव्ड कॉलर, मतलब हर बिलव्ड कॉलर, जब उसका बिलव्ड मतलब उसका प्रेमी उसको बुलाएगा पोएटेस का, तो वो भी वैसे ही जाएगी। She will run to him at his call, वह दौड़ती हुई उसके कॉल पे बुलाने पे जाएगी, फियरलेसली, बिना डरे, without caring for the worldly, बिना इस समाज का टेंशन लिए, और सोशल ऑब्स्ट्रक्शन, मतलब सोशल ऑब्स्ट्रक्शन जितना भी सामाजिक रुकावट है या वर्ल्डली रुकावट है, बिना उस सब चीज के बारे में सोचे, बिना डरे अपने प्रेमी के पास जाएगी। फिर आगे है, अब फर्स्ट स्टांजा का पढ़ लिया, second stanza. In the second stanza, अब मतलब पोएम के सेकेंड स्टांजा में the poetess increases in the intensity, उस इंटेंसिटी को इंक्रीज करती है और बढ़ाती है, इन द डिजायर, डिजायर मतलब इच्छा को, to meet her lover, to meet her lover the risk involved in it also becomes greater and intense, मतलब अब सेकंड स्टांजा में और ज्यादा मतलब अपना मतलब डिजायर बढ़ाती है, इंक्रीज करती है मतलब अपने लवर से मिलने का, और वैसे ही और उतना ही ज्यादा रिस्क ज्यादा होते जाता है, टू बिकम ग्रेटर इंटेंस, मतलब उतना ही बड़ा रिस्क होते जाता है और इंटेंस यानी गहरा होते जाता है। फिर आगे है she is ready to meet him, वह पोएट मतलब पोएटिस उनसे मिलने के लिए रेडी है, even at the cost of her life, मतलब उसके लाइफ भी जा रहा होगा ना, मतलब प्राण भी संकट में होंगे, फिर भी पोएटिस जो है अपने प्रेमी से मिलने के लिए पूरा मतलब उत्सुक है। She is ready to cross the dark tides. Tides क्या होता है ना, टाइड्स का मतलब होता है ज्वार, जैसे समुद्र का पानी जैसे जब ऊपर उठता है ना गुरुत्वाकर्षण, चंद्रमा और सूर्य के गुरुत्वाकर्षण के बल में, जैसे मतलब आप देखे होंगे नॉर्मली जो लहरें उठती है तो वही होता है द डार्क टाइड्स, जो गहरी लहरें हैं, एंड द डीप चास चैस्मा, डीप चैस्मा यहाँ भी एक गहरी नदी का बोला गया है, तो इन दोनों को पार करके भी अगर पोएटिस को जाना पड़ा तो पोएट जाएगी।
If only receive the call from her lover, अगर उसको रिसीव हो जाता है, मिल जाता है अपने लवर का कॉल, बुलावट आ जाता है, बुलाहट आ जाता है। She beautifully combines romantic sense sublimity, यहाँ पे पोएट अपनी रोमांटिक सबलिमिटी मतलब जो भी उनकी इच्छा है उसको कंबाइन करके दिखाती है। हर लव सॉन्ग, उनका जो लव सॉन्ग है, जो हम लोग प्रेजेंट पोएम है हम लोग का, while on one hand is considerable with romance, पूरे एकदम रोमांस से भरा पड़ा, पड़ा है। एट द रोमांटिसिज्म एनवायरनमेंट, और इस रोमांटिसिज्म एनवायरनमेंट में in the eternal and mythological love of Radha and Krishna, यहाँ पे पोएट मतलब खुद के प्यार को कंपेयर करती है माइथोलॉजिकल यानी पौराणिक जो शाश्वत जो प्रेम है राधा कृष्णा का प्रेम, उससे कंपेयर करती है। फिर आगे है the desire of the beloved to run desperately to her lover, मतलब डेस्परेटली बिना किसी चीज के बारे में सोचे हुए, मतलब तुरंत जो मतलब बिलव्ड के पास जाएगी पोएट, जो उनकी इच्छा है, एट हिज कॉल, उनके बुलाने पर, even at her life may also be interpreted, चाहे उसका लाइफ भी कोई प्रॉब्लम में क्यों ना हो, एज द इररेजिस्टेबल, मतलब इररेजिस्टेबल है, मतलब उसको कोई, उनको कोई रोक नहीं सकता, desire of the soul to meet the eternal soul, मतलब ये जो डिजायर है सोल का कि दूसरे सोल से, जो इटर्नल सोल है आंतरिक सोल से मिलने का, तो उनको इस चीज के लिए कोई नहीं रोक सकता। पोइट कंफर्म है कि डेस्परेटली जाएगी ही अपने लव के पास। फिर आगे है दस द पोएम, इस, इस तरीके से जो पोएम है if you call me is a typical example of a Naidu unique literary art, unique literary art, उनके जो मतलब अद्भुत लिटरेरी आर्ट को दिखाता है, साहित्यिक कला को दिखाता है, एंड रेंज ऑफ फीलिंग, और उनके फीलिंग्स को दिखाता है कि उनके फीलिंग्स कहाँ तक वो सोच सकती है, कहाँ, कहाँ तक चीज़ों को फील कर सकती है, उस चीज़ को दिखाता है। तो यहाँ पे वीडियो खत्म होता है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा, वीडियो के थ्रू आपका हेल्प हुआ है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।